नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel target CivilServices में। तो आज है 31 अक्टूबर और मध्य प्रदेश के डेली करंट अफेयर में दोस्तों आज हम पढ़ेंगे 31 अक्टूबर के करंट अफेयर। तो लेक्चर ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों आज आपके मंथली करंट अफेयर में अक्टूबर महीने का करंट अफेयर आएगा, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहेंगे अक्टूबर माह से तो उनको कवर करेंगे हम। तो आज शाम में आएगा वो छः बजे, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखिएगा, ठीक है। और दोस्तों इसने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। चलिए दोस्तों अब हम डेज का रिवीजन कर लेते हैं। ये लास्ट डे है हम रिवीजन का अक्टूबर माह के जितने भी डेज हैं उनका। एक अक्टूबर को हमने मनाया था विश्व शाकाहारी दिवस, दो अक्टूबर को विश्व अहिंसा दिवस। और देखिए हमारे देश के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी और लाल बहादुर शास्त्री जी की जयंती भी दो अक्टूबर को मनाई जाती है। चार अक्टूबर को विश्व पशु कल्याण दिवस, पाँच अक्टूबर को विश्व शिक्षक दिवस। और दोस्तों हमारे देश में राष्ट्रीय शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो ये पाँच सितंबर को मनाया जाता है। आठ अक्टूबर को वायुसेना दिवस मनाया जाता है दोस्तों, और चार दिसंबर को नौसेना दिवस मनाया जाता है। पंद्रह जनवरी को थल सेना दिवस मनाया जाता है। नौ अक्टूबर को विश्व डाक दिवस, दस अक्टूबर को मानसिक स्वास्थ्य दिवस और दोस्तों ग्यारह अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। और हमारे देश में राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? तो ये मनाया जाता है 24 जनवरी को। याद रखिएगा 24 जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस, 11 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस, 13 अक्टूबर को विश्व आपदा नियंत्रण दिवस, 14 अक्टूबर को विश्व मानक दिवस, 15 अक्टूबर को विश्व छात्र दिवस। हमारे देश के पूर्व माननीय राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम जी की जयंती पर हम मनाते हैं विश्व छात्र दिवस। 16 अक्टूबर को विश्व खाद्य दिवस, 17 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस, 21 अक्टूबर को पुलिस स्मृति दिवस, 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र दिवस और 27 अक्टूबर को दोस्तों मनाया जाता है इन्फेंट्री डे। और देखिए दोस्तों आज है 31 अक्टूबर और 31 अक्टूबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय एकता दिवस। भारत में राष्ट्रीय एकता दिवस दोस्तों या नेशनल यूनिटी डे 2014 से हर साल 31 अक्टूबर को भारत के लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की जयंती के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। और इस वर्ष सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की 146वीं वर्षगांठ है, जिन्होंने भारत के स्वतंत्रता संग्राम में और बाद में देश के एकीकरण के दौरान महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। और देखिए दोस्तों आज़ादी के समय भारत में जो पाँच सौ बावन से अधिक देसी रियासतों में डटा हुआ था और अंग्रेजों ने इन्हें यह अधिकार दिया था कि ये राज्य या तो भारत में मिल सकते हैं या पाकिस्तान में मिल सकते हैं या तो ये स्वतंत्र देश के रूप में बन सकते हैं। और इन रियासतों को दोस्तों भारत में मिलाने का कार्य किसके द्वारा किया गया? तो ये सरदार वल्लभ भाई पटेल जी और के के मेनन ने किया है। उन्होंने सभी राज्यों को भारत में विलय कराया, परंतु देखिए तीन राज्य ऐसे थे जो हमारे भारत में विलय होने के लिए तैयार नहीं थे। वो कौन-कौन से थे? एक जूनागढ़ था, एक हैदराबाद की रियासत थी और एक जम्मू कश्मीर की रियासत थी। और दोस्तों आपको याद होगा कि जूनागढ़ रियासत को वोटिंग के द्वारा हमारे देश में विलय करवाया गया था और जो हैदराबाद की रियासत थी वहाँ पर पोलो ऑपरेशन चलाया गया था। जो आर्मी के जवान थे उनको पुलिस की वर्दी पहनाकर वहाँ पर ऑपरेशन किया था। और जो जम्मू कश्मीर की रियासत थी, तो वहाँ पर हरि सिंह जी के द्वारा साइन करवाया गया था। चलिए दोस्तों, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के बारे में कुछ प्रमुख तथ्य देख लेते हैं। इनका जन्म 31 अक्टूबर 1875 को गुजरात के नडियाद में हुआ था और दोस्तों वह स्वतंत्र भारत के पहले गृह मंत्री और उप प्रधानमंत्री थे। उन्होंने भारतीय संघ बनाने के लिए कई भारतीय रियासतों के एकीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है और स्वतंत्रता के समय उन्होंने कई रियासतों को भारतीय संघ के साथ गठबंधन करने के लिए राजी करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और उन्होंने भारत की स्वतंत्रता के लिए एक सामाजिक नेता के रूप में भी कड़ी मेहनत की है और बारडोली की महिलाओं ने वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि दी। याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जिसका अर्थ क्या होता है, एक प्रमुख या एक नेता। भारत को एकीकृत और एक स्वतंत्र राष्ट्र बनाने के लिए उनके विशाल योगदान के लिए उन्हें भारत के वास्तविक एकीकरण के रूप में पहचाना जाता है दोस्तों। और उन्होंने श्रेष्ठ भारत भारत बनाने के लिए भारत के लोगों में एकजुट होकर करने का अनुरोध किया। तो उन्हें भारत के सिविल सेवकों के संरक्षक संत के रूप में भी याद किया जाता है, क्योंकि उन्होंने आधुनिक अखिल भारतीय सेवा प्रणाली की स्थापना की थी। और गुजरात के नर्मदा जिले के केवड़िया में स्टेच्यू ऑफ यूनिटी का निर्माण उनके सम्मान में किया गया है। और देखिए दोस्तों, ये है हमारा Telegram channel target CivilServices। इस पर डेली ट्वेंटी क्वेश्चन का क्विज होता है और जिसमें पंद्रह क्वेश्चन जो रहते हैं ये मध्य प्रदेश जीके से रहते हैं, जो कि प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और एग्जाम पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट होते हैं। Five question Madhya Pradesh current affair से होते हैं और दोस्तों इस टाइप से इसका रिजल्ट निकलता है। तो आप भी इस क्विज में पार्टिसिपेट कर सकते हो। Telegram Channel के लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। चलिए दोस्तों, सबसे पहले हमने जो कल करंट अफेयर पढ़े थे उसका रिवीजन कर लेते हैं, उसके बाद स्टार्ट करेंगे हम आज की करंट अफेयर। तो कल के करंट अफेयर में पहला क्वेश्चन था हमारा, हाल ही में पद्मश्री से सम्मानित डॉक्टर एस एन सुब्बा राव का बयानबे वर्ष की आयु में निधन हो गया है। तो दोस्तों इनको किस क्षेत्र का गांधी कहा जाता है? तो इनको चंबल का गांधी कहा जाता है। तो इसका आंसर क्या हो गया था दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी। और दोस्तों ये है पद्मश्री से सम्मानित डॉक्टर एस एन सुब्बा राव। इनका जन्म दोस्तों कर्नाटक की कैपिटल बेंगलोर में हुआ था, ठीक है। और इनको कहाँ का गांधी कहा जाता है? चंबल का गांधी कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन था दोस्तों हमारा, पशुपालन एवं डेयरी विभाग ने पशुपालकों की आय बढ़ाने और उनकी समस्याओं के समाधान के लिए एक दिवसीय पशुपालक वेबिनार का आयोजन कहां पर किया है? तो ये हमारे मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में किया है। तो इसका आंसर हो गया था option number B. Next question था दोस्तों हमारा, उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने मध्य प्रदेश के कितने शासकीय अग्रणी महाविद्यालय को आदर्श महाविद्यालय के रूप में विकसित किए जाने की घोषणा की है? तो ये पूरे बावन जिलों के अग्रणी महाविद्यालयों को आदर्श महाविद्यालय के रूप में विकसित किए जाने की घोषणा की है। किसके द्वारा? हमारे उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव के द्वारा। और दोस्तों हमारे मध्य प्रदेश के स्कूल शिक्षा मंत्री कौन है? तो ये है इंदौर सिंह परमार। हमारे मध्य प्रदेश के चिकित्सा शिक्षा मंत्री कौन है? तो ये विश्वास सारंग है। और तकनीकी शिक्षा मंत्री कौन है? यशोधरा राजे सिंधिया। और यशोधरा राजे सिंधिया जी के पास खेल एवं युवा कल्याण विभाग भी है। दोस्तों उच्च शिक्षा विभाग में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो वो हमारा मध्य प्रदेश है, याद रखिएगा, उच्च शिक्षा विभाग में, ठीक है। वैसे अगर हम बात करें तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू करने वाला देश का दूसरा राज्य कौन सा है? मध्य प्रदेश है। और पहला राज्य कौन सा है? कर्नाटका है। नेक्स्ट क्वेश्चन था दोस्तों हमारा, मध्य प्रदेश के किस शहर के पास देश का पहला रॉक शेल्टर कॉरिडोर बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा भोपाल शहर के पास। तो इसका आंसर क्या हो गया था दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी। और जितने भी पूरा पाषाणकालिक शैलचित्र है तो उनको पुरातत्व विभाग सुरक्षित एवं संरक्षित करेगा। चलिए दोस्तों अब स्टार्ट करते हैं हम आज के करंट अफेयर। तो आज के करंट अफेयर में पहला क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश ने सात करोड़ कोविड 19 वैक्सीनेशन डोज का लक्ष्य कब पूर्ण कर लिया है? तो ये 29 अक्टूबर को पूर्ण कर लिया है दोस्तों। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, 29 अक्टूबर। और दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। दोस्तों हमारे मध्य प्रदेश के जो स्वास्थ्य अपर मुख्य सचिव है श्री मोहम्मद सुलेमान, तो इनके द्वारा बताया गया है कि कोविड 19 वैक्सीनेशन अभियान कब से स्टार्ट किया गया था? 16 जनवरी 2021 से स्टार्ट किया गया था। याद रखिएगा कब से? 16 जनवरी 2021 से स्टार्ट किया गया था। और हमारे मध्य प्रदेश में दो सौ सत्तासी दिनों में 7 करोड़ कोविड टीकाकरण डोज लगाए जा चुके हैं। इसमें जो प्रथम डोज है वो चार करोड़ अंठानवे लाख, द्वितीय डोज दो करोड़ डोज सम्मिलित है। तो लगभग ये कितने पाँच करोड़ हो गए और लगभग ये दो करोड़ हो गए, ठीक है। प्रदेश में कोविड वैक्सीनेशन को गति देने के लिए मुख्य रूप से चार महाअभियानों का आयोजन किया गया था। अभियान की शुरुआत में प्रति करोड़ लक्ष्य प्राप्ति में अनुपात 30 दिन का समय लग रहा। अभियान के आयोजनों के पश्चात 15 से 20 दिनों के प्राप्त किया जा रहा है। और हमारे मध्य प्रदेश के कुल 46 जिलों में प्रथम डोज की उपलब्धि 90% से अधिक पूर्ण की जा चुकी है। और 30 अक्टूबर 2021 प्रातः 8 बजे तक कोविन पोर्टल रिपोर्ट अनुसार लक्ष्य प्राप्ति में मध्य प्रदेश देश में द्वितीय स्थान पर है, याद रखिएगा। और साथ ही गर्भवती महिलाओं के वैक्सीनेशन में देश में कुल कवरेज का 25% योगदान मध्य प्रदेश का है। और देखिए दोस्तों, हम बात करें कि कब कितने करोड़ डोज लगाए जा चुके हैं, तो 24 मई 2021 को हमारे मध्य प्रदेश में 1 करोड़ डोज लग चुके थे। फिर उसके बाद 28 जून 2021 को 2 करोड़ डोज और 28 जुलाई 2021 को 3 करोड़ डोज, उसके बाद 21 अगस्त 2021 को 4 करोड़ डोज, 8 सितंबर 2021 को 5 करोड़ डोज पूर्ण कर लिए गए थे और 24 सितंबर 2021 को 6 करोड़ डोज पूर्ण कर लिए गए थे और 29 अक्टूबर 2021 को 7 करोड़ डोज लग चुके हैं हमारे मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राज्यपाल श्री मंगूभाई पटेल जी ने राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस ये कब मनाया गया दोस्तों? ये मनाया गया 30 अक्टूबर को। एवं धन्वंतरी जयंती के कार्यक्रम में उत्कृष्ट सेवा कार्यों के लिए किसको सम्मानित किया है? तो ये श्री एन सोलियप्पन और श्री वंशवर्धन तिवारी दोनों को। तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों। तो देखिए राज्यपाल श्री मंगूभाई पटेल जी के द्वारा राष्ट्रीय आयुर्वेद दिवस एवं धन्वंतरी जयंती के कार्यक्रम को मिंटो हॉल में संबोधित किया और कार्यक्रम का आयोजन पंडित खुशीलाल शर्मा शासकीय आयुर्वेद संस्थान और आरोग्य भारती के संयुक्त तत्वाधान में किया गया था। राज्यपाल श्री मंगूभाई पटेल जी ने स्मारिका का विमोचन भी किया और जबलपुर के होम्योपैथिक चिकित्सक श्री एन सोलियप्पन और रीवा के आयुर्वेदाचार्य श्री वंशवर्धन तिवारी का उत्कृष्ट सेवा कार्यों के लिए सम्मान किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, किस जिले के अविशी शर्मा और मोहम्मद आसिम ने under 14 national tennis ranking tournament के एकल खिताब जीते हैं? तो दोस्तों ये है भोपाल के, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी भोपाल। तो देखिए अवसी शर्मा और मोहम्मद आसिम ने under 14 national tennis ranking tournament के एकल खिताब जीते हैं। 12 साल की अवसी पहली बार नेशनल चैंपियन बनी है, जबकि आसिम ने दूसरा दूसरा टूर्नामेंट जीता है। वे कुछ दिन पहले अंडर 16 नेशनल टूर्नामेंट जीते थे। इन दोनों के अलावा युगल मुकाबले में ध्रुव सोनी और खुशवीन जैफरी और जानवी चौगुले वसुंधरा भोसले की जोड़ियों ने खिताब जीते थे। कोलार स्थित टेनिस कोर्ट में शुक्रवार को गर्ल्स सिंगल के फाइनल में मध्य प्रदेश की अविशी शर्मा ने महाराष्ट्र की जानवी चौगुले को तीन सेटों तक चले मुकाबले में तीन छः एक छः और छः तीन से हराया, जबकि बायर सिंगल्स में मोहम्मद आसिम ने कर सिंह को सीधे सेटों में छः जीरो छः चार से हराया। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, भोपाल के किशोर कुमार जेना ने राष्ट्रीय ओपन जेवलिन थ्रो चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो इन्होंने जीता है स्वर्ण पदक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए स्वर्ण पदक। और देखिए अभी हाल ही में टोक्यो ओलंपिक 2020 में जेवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक किसके द्वारा जीता गया है? तो ये नीरज चोपड़ा ने जीता है। ठीक है, याद रखिएगा नीरज चोपड़ा का नाम, इन्होंने जेवलिन थ्रो में जीता है स्वर्ण पदक टोक्यो ओलंपिक 2020 में। तो देखिए केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल भेल भोपाल यूनिट में प्रधान आरक्षक के पद पर कार्यरत किशोर कुमार जेना ने न्यू दिल्ली में हुई तीसरी राष्ट्रीय ओपन जेवलिन थ्रो चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है। और राष्ट्रीय ओपन जेवलिन थ्रो चैंपियनशिप का आयोजन दिल्ली के जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में किया गया था। कहां पर किया गया था दोस्तों? दिल्ली के जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में। ठीक है, और यह प्रतियोगिता 23 से 24 अक्टूबर तक आयोजित की गई थी और इस नेशनल चैंपियनशिप में देश भर के प्रमुख खिलाड़ी शामिल हुए थे। और यहाँ भेल एथलेटिक्स टीम के खिलाड़ी किशोर कुमार जेना ने प्रथम स्थान प्राप्त कर स्वर्ण पदक हासिल कर विभाग व भेल का नाम रोशन किया है और वे कमांडेंट हरीश साहू के मार्गदर्शन में प्रशिक्षण ले रहे हैं। और जेवलिन थ्रो में यह उपलब्धि पाने के बाद किशोर से उम्मीदें बढ़ गई है। और दोस्तों इन्होंने नेशनल चैंपियनशिप में चौहत्तर मीटर से ज़्यादा दूरी पर भाला फेंका है, ठीक है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश में खंडवा लोकसभा सीट पर उपचुनाव में कितने प्रतिशत वोटिंग हुई है? तो दोस्तों ये हुई है 63.88 परसेंट। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, 63.88 परसेंट। देखिए दोस्तों, अभी हमारे मध्य प्रदेश में एक लोकसभा सीट पर और तीन विधानसभा सीट पर उपचुनाव थे, ठीक है। तो जिसमें जो लोकसभा सीट थी, खंडवा लोकसभा सीट, तो इस पर जो वोटिंग हुई है वो 63.88 परसेंट हुई है, ठीक है, देख सकते हो। और इसके पहले जो वोटिंग हुई थी 2019 में, वो कितना परसेंट हुई थी दोस्तों? 76.90 परसेंट हुई थी, ठीक है। इस बार बहुत कम वोटिंग हुई है। और देखिए बात करें हम पृथ्वीपुर की, पृथ्वीपुर किस डिस्ट्रिक्ट में आता है दोस्तों? ये निवाड़ी डिस्ट्रिक्ट में आता है। यहाँ पर इस बार कितनी वोटिंग हुई है? 78.14 परसेंट हुई है। पिछले विधानसभा चुनाव में कितने परसेंट वोटिंग हुई थी? 79.6 परसेंट वोटिंग हुई थी, ठीक है। 2018 में था पिछला विधानसभा चुनाव। अब अगला विधानसभा चुनाव कब आएगा दोस्तों? 2023 में आएगा। तो अब हम यहाँ पर रैगांव की, तो रैगांव में कितने परसेंट वोटिंग हुई है इस बार? 69.01 परसेंट, ठीक है। और इसके पहले 2018 में कितनी वोटिंग हुई थी? Seventy, seventy four point five three percent voting की गई थी। और दोस्तों बात करें हम यहाँ पर जोबाट की, जोबाट हमारे मध्य प्रदेश के अलीराजपुर डिस्ट्रिक्ट में आता है, तो यहाँ पर हुई है इस बार 53.30 परसेंट, ठीक है। और पिछले विधानसभा चुनाव में कितने परसेंट वोटिंग हुई थी? 52.84 परसेंट वोटिंग हुई थी। तो अलीराजपुर में पिछले विधानसभा चुनाव की तुलना में अधिक वोटिंग हुई है। बाकी जितने भी विधानसभा सीट है, रैगांव हो गई, पृथ्वीपुर हो गई, और एक लोकसभा सीट कहाँ की, खंडवा लोकसभा सीट, यहाँ पर भी कम ही वोटिंग देखने के लिए मिली है। और दोस्तों कल का हमारा क्वेश्चन था, मध्य प्रदेश का कौन सा क्षेत्र गोंडवाना कहलाता है? तो ये दक्षिण पूर्वी क्षेत्र गोंडवाना कहलाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, दक्षिण पूर्वी क्षेत्र गोंडवाना कहलाता है। और देखिए दोस्तों मध्य प्रदेश के 25 डिस्ट्रिक्ट आते हैं गोंडवाना क्षेत्र में, क्योंकि टीकमगढ़ के बाद यहाँ पर निवाड़ी भी बन गया है। और यहाँ पर देख सकते हो आप बैतूल, छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट, मंडला, डिंडोरी, ये सारे 25 डिस्ट्रिक्ट गोंडवाना में आते हैं। और दोस्तों आज के लिए आपका क्वेश्चन है, 1 नवंबर 2021 को हमारा मध्य प्रदेश कौन सा स्थापना दिवस मनाएगा? चौसठवां, पैंसठवां, छियासठवां या सड़सठवां? तो दोस्तों इसका आंसर पूरा डिटेल में दीजिएगा, ठीक है, और सभी लोग आंसर दीजिएगा इसका। और दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और लाइक शेयर करना ना भूले। Thank you so much guys for watching video.